एक बड़ी खबर जिस पर दुनिया का ध्यान ही नहीं गया, वो आई है चीन से। चीन में भयंकर बवाल मच गया है। आप ये तो लगातार सुनते आ रहे हैं कि चीन मुसलमानों पर अत्याचार करता है, लेकिन क्या आपको पता है कि चीन में हज़ारों मस्जिदें गायब हो गई हैं? वैसे आपको कैसे पता होगा कि चीन मस्जिदें गायब कर रहा है? किसी भी मुस्लिम देश ने इस पर शोर ही नहीं मचाया। दुनिया का कोई भी मुस्लिम सड़कों पर आकर चीन के खिलाफ विरोध ही नहीं कर रहा। पाकिस्तान भी गूँगा हो गया है। तो ऐसे में कैसे किसी को पता चलेगा कि चीन हज़ारों मस्जिदों को खा गया है? मज़े की बात देखिए कि भारत में हराम और हलाल की बातें करने वाले मौलवी भी खामोश हैं। कोई इन मौलवियों से पूछे मस्जिद तोड़ना और उन्हें बंद करना हलाल माना जाएगा या हराम? आज ये खबर उन लोगों को ज़रूर देखनी चाहिए जो पिछले दो महीने से गाजा और फिलिस्तीन के लिए आँसू बहा रहे हैं। ह्यूमन राइट्स पर काम करने वाली एक संस्था ने बताया है कि इस्लाम को रोकने के लिए चीन की सरकार ने पूरी ताकत लगा दी है। पिछले कुछ वर्षों में चीन में मस्जिदों को तोड़ने और उन्हें बंद करने में तेज़ी आई है। रिपोर्ट के मुताबिक चीनी कम्युनिस्ट पार्टी लंबे समय से धार्मिक और जातीय अल्पसंख्यकों पर कड़ी पकड़ बनाए हुए है। साल 2016 में जब शी जिनपिंग ने चीन में धर्मों के चीनीकरण का आह्वान किया था तो मस्जिदों के परिवर्तन में तेज़ी आ गई थी। इसके बाद अप्रैल 2018 में चीन में एक निर्देश जारी किया गया। इस निर्देश में कहा गया कि चीन के सरकारी अधिकारियों को इस्लामिक धार्मिक स्थलों के निर्माण और उनकी बनावट पर पूरा नियंत्रण रखना होगा। यानी मस्जिद कम बने और जो बन भी रही हैं, उनकी बनावट ऐसी हो कि वो मस्जिद लगे ही नहीं। चीन के सरकारी कर्मचारियों को फॉर्मूला दिया गया कि ज़्यादा तोड़ो और कम बनने दो। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि 2019 और 2021 के बीच चीन की सात सबसे बड़ी मस्जिदों के गुंबद और मीनारों को हटा दिया गया है। 2020 से लेकर अब तक चीन की सरकार ने शिनजियांग और निंजियांग में लगभग 1300 मस्जिदों को बंद कर दिया है। इनमें छोटी बड़ी मस्जिदें शामिल हैं। चीन की सरकार बड़ी ही चालाकी से मस्जिदों के वज़ू खाने को तोड़ देती हैं, जिसके चलते मुस्लिम लोग मस्जिदों का इस्तेमाल छोड़ देते हैं और थोड़े समय के बाद उन मस्जिदों में ताला लगा दिया जाता है। हमारा तो मानना है कि दुनिया भर के मुसलमानों को सड़क पर उतरना चाहिए, चीन के खिलाफ विरोध करना चाहिए, ठीक वैसे ही जैसे मुसलमान फिलिस्तीन और गाजा के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं।